Hello my dear students, good morning to all. Today's date is 7 January 2021. Subject English Grammar, Class 3, book The Grammar Right Book. My dear students, we're reading the chapter 14 Parts of Speech. हम लोग chapter 14 Parts of Speech के बारे में पढ़ रहे थे, राइट? और हम लोग कुछ एक्सरसाइजेस को सॉल्व कर रहे थे, तो आज हम लोग रिमेनिंग क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। Pick out the parts of speech in the sentence and write them as shown in the example. यहाँ पे बोला गया है कि आपको सेंटेंस से जो सेंटेंस दिया गया है उसमें से आपको वर्ड को Parts of Speech में क्या करना है, अलग करते हुए लिखना है और आपको बताना है कि कौन सा वर्ड कौन सा Parts of Speech में फॉल करता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए क्या क्या Parts of Speech है। Noun, pronoun, adjective, article, verb, adverb and preposition. उसके बाद है कंजंक्शन और इंटरजेक्शन। तो ये सब क्या आपका Parts of Speech है, राइट। तो आपको बताना है जो सेंटेंस है कौन सा Parts of Speech में फॉल करता है। Number 7, hurray we won the match. तो इसका आपका Parts of Speech में कौन कौन सा फॉल करता है? Hurray interjection, we pronoun, adjective won, article the और match noun. Okay. Number 8, the Ganga is a long river. The Ganga is a long river. The क्या article, Ganga noun, is verb, a article, long adjective और रिवर क्या है noun. Okay. Number 9, come home early. तो इसमें आपका कम क्या आपका वर्ब है, कम वर्ब है, होम नाउन है और अर्ली क्या आपका एडजेक्टिव है। Okay. Number 10, the worm climb slowly up the tree. The worm climb slowly up the tree. तो इसमें आपका द, द क्या है आर्टिकल है, वर्म क्या है नाउन है, क्लाइंब क्या है वर्ब, स्लोली क्या है एडवर्ब, द क्या है आर्टिकल और ट्री क्या आपका नाउन है, ठीक है। Number 11, can you jump over this fence. यहाँ पे आपका कैन क्या है वर्ब है, यू क्या आपका प्रोनाउन है, जंप क्या आपका वर्ब है, ओवर क्या आपका प्रीपोजिशन है, दिस क्या आपका प्रोनाउन है और फेंस क्या आपका नाउन है, ठीक है। Number 12, we have 3 cats at home. तो इसमें आपका वी क्या है प्रोनाउन है, हैव क्या आपका वर्ब है, 3 एडजेक्टिव, कैट्स नाउन, एट क्या आपका प्रीपोजिशन है और होम क्या आपका नाउन है। तो इस प्रकार से यहाँ पर जो सेंटेंस दिया गया है उसको आपको यहाँ पर जो Parts of Speech है noun, pronoun, adjective, article, verb, adverb, preposition, conjunction और इंटरजेक्शन, इसमें आपको अलग करते हुए लिख के आपको दिखाना है कि कौन सा वर्ड कौन सा Parts of Speech में फॉलो करता है या फिर वहाँ पे लिखना पड़ेगा। Okay, so please try to solve it carefully. Thank you.